कहते हैं, ऐसी बानी बोलिए जमकर झगड़ा होए, पर उससे न बोलिए जो आपसे तगड़ा होए। Canada के पीएम को 24 घंटे में ये बात समझ में आने लगी है। कल तक जो साथ में बगल में खड़ा दिख रहा था अमेरिका, यूके, वो उसे छोड़कर निकल तो रहे ही हैं। विपक्ष भी अब ट्रूडो के खिलाफ बोल रहा है। जानेंगे खुद अपने ही पैरों पर कैसे Canada के पीएम ने कुल्हाड़ी मारी और डॉक्टर जयशंकर ने ऐसा क्या कमरे के अंदर बोला जिसका असर ये हुआ कि बौखलाते हुए भागे कनेडियन राजनयिक। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार। जो Canada के पीएम ने किया ना, एक बार को दुनिया हैरान रह गई। अमेरिका खुद हैरान रह गया और यूके भी हैरान रह गया कि ये इसने किया क्या, इतना ज्यादा रायता फैला दिया कि इस रायते को समेटेंगे कैसे। शुरुआती दौर में इसने क्या किया, संसद में खड़े होकर जिस चीज का कोई प्रूफ नहीं है उस चीज के बारे में सीधे सीधे भारत पे आरोप भी लगा दिया और भारत के राजनयिक को निकाल भी दिया। अब ये घटना सिर्फ आरोपों के बल पर किया और उसके बाद इसने यूके को फोन मिलाया, यूएस को फोन मिलाया, ऑस्ट्रेलिया को फोन मिलाया। अब जब तुमने कर ही दिया है, फाइव आई मेंबर है ये, तो ये क्या करेंगे, एक स्टेटमेंट तो बीच का देंगे। इन्होंने ऑस्ट्रेलिया ने, अमेरिका ने, ने एक स्टेटमेंट बीच का दिया, अच्छा कोई नहीं, अगर ऐसा है तो दोनों मिलके जांच वाच कर लो। लेकिन भारत के रुख से ये परिचित नहीं थे। भारत ने जैसे को तैसा कर दिया तुरंत से। और इसका सबसे बड़ा नमूना क्या मिला, भारत ने जिन्हें बाहर का रास्ता दिखाया वो बंदा कौन है, Canada के इंटेलिजेंस एजेंसी का हेड है भारत में। स्क्रीन पर आप देख सकते
Got call the external affair minister. Sir, you meet the sir.
हैं। इस बंदे को जब ऑफिस में बुलाया गया ना, तो सिर्फ चार मिनट की मीटिंग हुई और इस चार मिनट की मीटिंग में आप सोचो कि कैसी क्लास इसकी लगी होगी। इस वीडियो को ध्यान से देखो आप। यहाँ पर पूछ रहे हैं पत्रकार, बताइए सर, बताइए सर, और ये बंदा इतने गुस्से में है कि इसने दरवाजा पटक दिया। ये लो, इतने गुस्से में इंसान तभी होता है जब उसकी बड़ी घटिया क्लास लगी होती है। अब कमरे के अंदर कौन सी क्लास लगी वो तो ये बंदा ही जाने, इसकी तिलमिलाहट बता रही है कि क्लास इसकी जबरदस्त लगी हुई है। और ऐसा नहीं है कि डॉक्टर एस जयशंकर को ये बात पता नहीं थी कि Canada आगे चलकर हमारे लिए गड्ढा ही खोदेगा। एक बार डॉक्टर एस जयशंकर ने बयान दिया और उस बयान में डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा था कि Canada के अंदर वोट बैंक की राजनीति चल रही है और वोट बैंक की ये राजनीति रिश्तों को खराब कर देगी। अब हुआ क्या, जैसे ही ये काम होता है भारत की तरफ से टीट फॉर टैट होता है, इससे समझ में आनी शुरू हो जाती है। एक दूसरा बयान आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस बयान में क्या कह रहे हैं ट्रूडो कि देखो, हम भारत को उकसाना नहीं चाहते हैं, हम तो बस चाह रहे थे कि साथ मिलकर इसका इन्वेस्टिगेशन करते हैं, आप हमें जवाब दीजिए, आप हमें सपोर्ट कीजिए, हम इस मामले को और ज्यादा आगे बढ़ाना नहीं चाहते हैं।
नरम पड़े तेवर, क्यों नरम पड़ रहे हैं तेवर? तो आपको बता दें, धीरे धीरे इनके साथी साथ छोड़ रहे हैं और साथ ही साथ ही नहीं छोड़ रहे हैं सिर्फ, अब इनसे सवाल किया जा रहा है कि आपने जो ये बलंडर किया है, इस बलंडर का क्या मतलब है। और सबसे पहले तो इनका विपक्ष ही सवाल कर रहा है। कल एक कनाडाई पत्रकार ने भी इस सवाल को किया था कि तीन महीने के अंदर आपको कैसे ये जांच आपकी पूरी हो गई। अब तो अब देखिए विपक्ष क्या सवाल कर रहा है। विपक्ष ये पूछ रहा है, स्क्रीन पर आप एक कटिंग देख रहे हैं, जब विपक्ष के नेता से ये सवाल पूछा गया भारत ने ऐसा ऐसा किया है, ये आरोप लगा है, तो इस आरोप के बाद क्या हम और ज्यादा कुछ कर सकते हैं? तो इन्होंने कहा देखो हमारे पास इस वक्त सबूत नहीं है। अब जस्टिन ट्रूडो ने इस बात को संसद में कहा है, सबके सामने कहा है, तो जो सबके सामने कहा है वही मुझे भी पता है, उन्होंने मुझे अलग से कमरे में बुलाकर नहीं बताया है। लेकिन अगर इन्होंने सबूत नहीं दिए तो माना जाएगा कि इन्होंने जो इन्फॉर्मेशन दिया है और जो इन्होंने आरोप लगाए हैं ये आरोप गलत है। इन्हें सबूत देना पड़ेगा कि इन्होंने कैसे इस चीज को पूरे सरेआम संसद में कहा। उसके बाद उन्होंने जो लाइन कही है वो लाइन जरा ध्यान से सुनिए। वो कहते हैं कि मुझे ये बड़ा मजेदार लग रहा है कि हमारे फॉरेन मिनिस्ट्री में बार-बार दखलंदाजी होती है china की, और china की जो ये दखलंदाजी होती है तो कई बार सालों से हुआ है, और उसी समय बीजिंग ने दो कैनेडियन सिटीजन को बंधक भी बना लिया था, लेकिन कभी भी इसने संसद में कुछ नहीं कहा और न ही उसने कुछ किया। लेकिन ये जो केस है, इस केस में जिस तरीके से ट्रूडो कर रहे हैं ये देखकर मुझे बड़ा अजीब लग रहा है, बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है कि सीन यहाँ बदल रहा है। इसका साधारण मतलब समझिए, बंदा सीधे सीधे नहीं कह रहा है, लेकिन ये बंदा कह रहा है कि यहाँ किंतु और परंतु है। संसद में बोलने का मतलब था इस मामले को और आगे बढ़ाना। अब विपक्ष जहाँ सवाल करने लगा है ट्रूडो से, तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिकी विशेषज्ञ ट्रूडो के ऊपर फटकार लगा रहे हैं, कह रहे हैं निज्जर की हत्या को भारत से जोड़ना शर्मनाक है और अमेरिका को सलाह दे रहे हैं कि अमेरिका इसका हिस्सा न बने। हडसन इंस्टीट्यूट थिंक टैंक में रखी गई एक पैनल चर्चा में हिस्सा लेते हुए अमेरिकन एंटरप्राइज इंस्टीट्यूट में विशेषज्ञ माइकल रूबिन, इन्होंने Canada के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि ट्रूडो का खालिस्तानी आतंकी की हत्या का कनेक्शन भारतीय सरकार के एजेंटों से जोड़ने का कदम शर्मनाक है और निंदनीय है। उन्होंने अमेरिकी सरकार से अपील की कि वो इस मामले में Canada का साथ नहीं दे। माइकल रूबिन ने कहा कि ट्रूडो अभी उन लोगों के हाथों का मोहरा बने हैं जो खालिस्तानी आंदोलन को अहंकार और फायदे के आंदोलन के तौर पर देखते हैं। उन्होंने कहा, ट्रूडो के इस शर्मनाक कदम में जो सबसे चौंकाने वाली बात है कि जहां एक तरफ वो खालिस्तानी की हत्या पर बयान दे रहे हैं, तो वहीं पाकिस्तान की मदद से करीमा बलूच की हत्या एक पुलिस का मामला बनकर रह गई है, उसे प्रधानमंत्री कार्यालय तक पहुंचने भी नहीं दिया गया है। आपको बता दें, रूबिन ने ये कहा कि आपको ऐसा नहीं लगता है कि ये चुनावी स्टंट है, नेताओं को जिम्मेदार होना चाहिए। इन्होंने ये भी कह दिया कि ऐसा लगता है जैसे कोई बाहरी ताकत एक बार फिर खालिस्तान आंदोलन को जिंदा करना चाह रही है। हालांकि मुझे नहीं लगता है कि ये काम करेगा। उन्होंने बाइडन प्रशासन से इस तरह के बाहरी ताकतों को वैधता नहीं देने की बात। अब ये जहां बात है अमेरिका की, तो वहीं दूसरी तरफ यूके से भी सवाल किया गया कि क्या आप फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को आगे बातचीत बंद करेंगे, तो यूके ने कहा जी नहीं, हम बातचीत जारी रखेंगे। अब यहाँ यूके भी पल्ला झाड़ रहा है, धीरे धीरे अमेरिका भी और ऑस्ट्रेलिया भी। आपको बता दें, ट्रूडो ने जो किया है वो उसने बहुत गलत किया है, क्योंकि अब वहाँ रहने वाले लोगों के लिए चिंता की विषय बन गई है। भारतीयों को Canada के अंदर जो है उनको डिवाइड करने का काम ट्रूडो ने किया है और इतिहास के लिए ये दिन बेहद शर्मनाक रहेगा। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।